आपने जो बात कही, आपने जो बात कही, चाचा कहाँ कैमरे के आगे आके पूरा मौसम बिगाड़ रहे हैं।
ने आश्वासन दिया आश्वासन समिति को, जिसकी पहली बैठक अभी पिछले महीने और अगली बैठक दस तारीख को।
अब ये बताइए, आश्वासन का जनता क्या करे? कि तकिया बना ले या चादर बिछा के सो जाए, क्या करेगा? आश्वासन का क्या करे? कब तक हिलाएगी आश्वासन का ये जो आपका तंबूरा है?
तार नहीं है, अगर कोई हो ये ये खड़े।
ए, मान्यवर, आप अपनी सरकार में दिखा रहे हैं कि वो देखिए दुर्दशा, आप अपनी सरकार में दुर्दशा दिखा रहे हैं।
सभी भाइयों को अगर कोई बता दे किसके घर में पानी है।
पानी नहीं है, पानी नहीं है, पानी नहीं है। चार साल में ये बात सुनाई नहीं दी, या फिर कोरोना का आना था वो आपका बहाना था, क्या है क्या? ये यहाँ की तस्वीरें हैं।
और उसे कब्जा करेंगे, यही समाजवादी का शासन है।
आज भी कब्जा हो रहा है, ऐसा नहीं कब्जा नहीं हो रहा है।
कब्जा हो रहा है तो आप भी कब्जा करेंगे। कब्जा नॉर्मल, कब्जा बिल्कुल। देखिए, ये देखिए, हद है।
एक विकास दुबे था, उसके कितने
विकास दुबे को मार दिया, क्या करें, परेशान हो जाएं?
कि क्या किए हैं? जो कहते हैं बड़ी बड़ी फेंकते हैं, बड़ी बड़ी फेंकने से नहीं होता है। आप देख,
ब्राह्मणों को लपेटने से होता है। को भ्रमित करने का काम किया। उन्होंने कहा ये बीजेपी की वैक्सीन मत लगवाओ। नेता हैं, आपने खुद तो टुचकवा ली जाके, लेकिन लोगों से कह रहे हैं कि नहीं, कहा कि वैक्सीन ये बीजेपी की वैक्सीन है, उन्होंने गलत कहा या नहीं?
नहीं, इस चीज़ में कमेंट नहीं करता।
कहा था कि जब नेता किसी चीज पर कमेंट करने से मना कर दे तो इसका मतलब यह है कि वो मान चुका है कि गलती उसकी है।
भारतीय जनता पार्टी ने कोई भी जाति के नाम से मोर्चा बनाया।
ये तो ये तो फुटकर हैं, ये तो जातीय करते हैं, आप तो धार्मिक कर देते हैं। एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट, एक, अरे एक मिनट। आपसे कोई पूछ रहा है कि सिलेंडर नहीं मिला, आप उसको उंगली दिखा के कह रहे हैं मिला तो था तुझे।
ये दस परसेंट रह रही है, वो आने वाले समय में
2022 तक पूरी हो जाएगी, उसके बाद ठीक है, उसके बाद फिर सरकार बदल देंगे।
नहीं, सरकार नहीं बदलेंगे हम।
नमस्कार, News World India देख रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ kavendra chauhan, और आपका बहुत स्वागत है हमारे खास कार्यक्रम इस बार किसकी सरकार बनेगी। आपको बता दें कि उत्तर प्रदेश का हाल जानने के लिए हम लोग निकल चुके हैं जगह जगह, और आज हम लोग मौजूद हैं गाजियाबाद जिले की साहिबाबाद विधानसभा के khora colony इलाके में। यहाँ की प्रमुख समस्या तो जल बताई जाती है, उसके साथ ही सीवरेज भी है। लेकिन जहां एक तरफ उत्तर प्रदेश में कोरोना, डेंगू जैसे बुखार और इसके साथ ही बेरोजगारी, बेबसी, लाचारी से लोग परेशान हैं, तो वहीं जो मुद्दे बनाए जा रहे हैं वो त्रिशूल, अल्लाह अकबर बनाम हर हर महादेव, इसके साथ ही क्या कुछ है उत्तर प्रदेश में, इस पर बातचीत के लिए आज मेरे साथ हर दल के पार्टी के नेता मौजूद हैं। वो खुद अपना परिचय देंगे। सबसे पहले परिचय करा लेते हैं जी, आप अपना परिचय दीजिएगा, क्या नाम है, क्या?
राहुल यादव नाम है मेरा, नगर अध्यक्ष खोड़ा समाजवादी पार्टी से हूँ।
समाजवादी पार्टी से हैं आप। आप बताइएगा अपना परिचय।
मेरा नाम कृष्णा तिवारी है, विधानसभा उपाध्यक्ष हूँ मैं बहुजन समाज पार्टी से।
ठीक है, बसपा से भी हैं हमारे साथ और यहाँ पर बीजेपी से भी हमारे साथ हैं। आप परिचय दीजिएगा अपना जरा।
मैं देवेंद्र गिरी, पूर्व क्षेत्रीय मंत्री भारतीय जनता पार्टी और नामित सभासद नगर पालिका परिषद खोड़ा।
ठीक है, तीनों दलों के पार्टी के नेता हो गए। इसके साथ ही हमारे साथ यहाँ पर समाज के भी लोग मौजूद हैं, काफी लोग यहाँ पर मौजूद हैं, सामाजिक कार्यकर्ता भी हमारे साथ मौजूद हैं। अपना नाम बता दीजिएगा जरा।
पंडित ईश्वर चंद्र द्विवेदी, समाजकर्ता।
ठीक है, क्योंकि यहाँ पर इस प्रदेश में बीजेपी सत्ता में है तो इसलिए शुरुआत भी सत्ता से ही होनी चाहिए, सवाल भी पहला सत्ता से ही होना चाहिए। तो सत्ता से सीधा सवाल पूछूं तो सीधा सवाल मेरा ये रहेगा कि यहाँ जहां मौजूद है, यहाँ से थोड़ी ही दूर पर किसान आंदोलन हो रहा है, किसान आंदोलन अब महापंचायत की शक्ल ले रहा है। आपको क्या लगता है कि ये जो महापंचायतें हो रही हैं, किसान जो पूरा लामबंद हो चुका है, तो ऐसे में आपकी पार्टी को नुकसान होना तय दिखाई दे रहा है?
नहीं, योगी और मोदी जी जिस तरह से इस देश को लीड कर रहे हैं उससे हमें नहीं लगता कुछ भी नुकसान हो रहा है। वहाँ पर दो तरह के किसान हैं। किसान एक तो किसान है जो अराजकता वाला किसान है, एक किसान वो है जो खेत में अपना काम कर रहा है। जो खेत वाला किसान है वो पंचायत तक नहीं पहुँच रहा।
आपको क्या लगता है कि जो आम किसान है वो प्रदर्शन नहीं कर सकता, जो आम किसान है वो अपनी आवाज़ बुलंद नहीं कर सकता, आप ये कहना चाहते हैं?
आम किसान बिल्कुल अपनी आवाज़ को बुलंद कर सकता है, उसे आवाज़ हटाने का पूरा हक है। लेकिन जो किसानों के जो असली मुद्दे हैं, उन्होंने सरकार ने जो तीन कानून किए हैं वो स्वैच्छिक हैं।
आपकी बात क्यों मानी जाए जब किसान खुद कह रहे हैं, किसानों के नेता कह रहे हैं कि नहीं ये तीन कृषि कानून जो हैं ये हमारे लिए फायदेमंद नहीं है, इनको वापस लो, और वो लोग बाकायदा महापंचायत कर रहे हैं, लाखों की भीड़ इकट्ठी हो रही है, तो आप कैसे उनको सीधे कह रहे हैं कि अराजक हैं, इस तरीके के आप शब्द प्रयोग कर रहे हैं?
अराजक कहना मेरा बिल्कुल उचित है। किसान जो देश का है, जो अन्न निर्माता है, वो अन्न का निर्माण करता है, कहीं भी अराजकता फैलाने का काम नहीं करता। जिस तरह से माननीय टिकैत जी जो शब्दों का प्रयोग करते हैं कि बक्कल फाड़ दूंगा, बक्कल तोड़ दूंगा, बक्कल उतार दूंगा, ये अराजकता भरे शब्द नहीं है तो क्या है?
जी, आप भी जब विपक्ष में हुआ करते थे तो आप भी अब इन्हीं शब्दों का प्रयोग किया करते थे और खूब दमदारी के साथ प्रदर्शन किया करते थे। आप पर आऊंगा, बहुजन समाज पार्टी से आप, आपकी पार्टी कहाँ गायब हो रही है? धीरे धीरे आ ही नहीं रही है, फ्रंट पर खेल ही नहीं रही है, बीजेपी से लड़ रही है, समाजवादी पार्टी लड़ रही है, बीएसपी पीछे पीछे घूम रही है, आपकी पार्टी के लोग निकाले जा रहे हैं, आपकी पार्टी के लोग इधर से उधर जा रहे हैं, ब्राह्मणों को साधने की कोशिश हो रही है, ब्राह्मणों को साध के कहाँ तक जाएंगे?
हमारी नहीं नहीं माननीय अध्यक्ष, राष्ट्रीय अध्यक्ष जी के नेतृत्व में जो भी बात हो रही है, आज ब्राह्मण समाज की बात की जाए, सर समाज की बात हो, सर्जन सुखाय सर्जन
सर समाज की बात कहाँ कर रहे हैं आप? ब्राह्मण सम्मेलन कर रहे हैं, ब्राह्मण सम्मेलन से क्या फायदा होगा ये बताइए ना।
बिल्कुल कर रहे हैं।
आप इधर के रह जाएंगे ना उधर के रह जाएंगे।
नहीं, ये गलत है। ये सर समाज को लेके चलती है। माननीय बहन जी का यही है नारा, सर्जन सुखाय सर्जन हिताय की बात करती हैं, हर समाज को लेके चलने का कार्य करती हैं। ये नहीं है कि एक समाज को लेके चले, ये काम कभी नहीं किए हो ना करेंगे।
आपकी पार्टी का ग्राफ जो है वो लगातार गिरता चला जा रहा है, इस बार भी क्या लगता है आपको?
नहीं माननीय बहन जी जो है ज़मीनी कार्य कर ज़मीनी कार्य करती हैं और ये अपने कार्य को विश्वास रखती हैं। पेपरों में ना कि जो है पेपर में दिखाया जाए कि इतना सौ करोड़ रुपया पास करवा दिया गया, इतना सौ करोड़ रुपया पास करवा दिया गया, नहीं, वो कार्य पे भरोसा करती है और कार्य करके दिखाती हैं।
आपकी पार्टी जो है, जैसे समाजवादी पार्टी है, खुलकर विरोध करती है बीजेपी का, आपकी पार्टी कभी खुलकर विरोध नहीं करती, पता ही नहीं चलता कि समर्थन में है कि साथ है कि नहीं, खिलाफ में है कि विरोध में है, इसके पीछे वजह क्या है?
वजह कुछ नहीं है। देखिए क्या होता है कि मान लो कि मैं रोड पे आके हल्ला करके मतलब नहीं होता, जो कार्य करना उस कार्य को दिखाओ, उसके बाद में ऑटोमेटिक ये जो पब्लिक है, पब्लिक जवाब देगी। हमारे हल्ला करने से कुछ नहीं होगा, पब्लिक को बराबर
अंदर खाने साथ हैं क्या ये आपके?
नहीं, इनका अपना एजेंडा, हमारा अपना एजेंडा, हमारे जनसेवा के लिए हमेशा रोड पे।
आप तो आप तो सपा पर तो सीधे तल्ख हमला करते हैं, बीएसपी पर ना आप हमला करते हैं ना बीएसपी आप पर सीधा हमला करती है, अंदर खाने साथ हैं क्या?
बसपा का वजूद ही क्या बचा उत्तर प्रदेश के अंदर। आप देख रहे हैं कि जिस तरह से कोरोना काल चला है, पूरे कोरोना काल में केवल भारतीय जनता पार्टी को छोड़ के, भारतीय जनता पार्टी कार्यकर्ताओं को छोड़ के एक भी दल कहीं नजर आया पूरे पूरे कोरोना काल में?
इनको आप दल नजर क्यों नहीं आए?
आप कहते हैं कि भारतीय जनता पार्टी के लोग जो कहते हैं कि कोरोना महामारी में नहीं दिखाए, कितने लोग हैं सैनिटाइजर वगैरह जहाँ भी ज़रूरत पड़ा है हमने करने का काम भी किया है, राशन भी बांटने का कार्य किया है।
ठीक है, आरोप प्रत्यारोप का दौर जारी है, ऐसे में यहाँ पर हमारे साथ जनता भी जुड़ती जा रही है, इनसे भी बातचीत करेंगे। लेकिन इसके पहले हम आते हैं उस पार्टी पर जो विपक्ष का मुख्य चेहरा बनकर सड़कों पर लड़ रहा है, विपक्ष का मुख्य चेहरा बनकर सामने आ रहा है, समाजवादी पार्टी से हैं आप। ये बताइए कि क्या लगता है किन मुद्दों से घेरने की कोशिश कर रहे हैं आप? ये आपके पास प्रमुख मुद्दा क्या है कि जिस पर आप सीधी चोट करेंगे इस बार भाजपा पर?
हमारा मेन जो मुद्दा है वो विकास है। विकास 2012-2017 के बीच में किया था।
उसके बाद विकास हो गया, क्या हुआ विकास?
विकास तो सो ही गया है, साढ़े चार साल की सरकार हो गई है, बीजेपी सरकार साढ़े चार साल हो चुकी है, लेकिन कोई विकास का काम नहीं हो रहा है। लोगों को इतनी परेशानियां हो रही हैं। आप यहीं खोड़ा में ही हैं, आप खोड़ा में देख लीजिए, पानी की इतनी बड़ी विकराल समस्या है यहाँ पे।
तो आपकी जब सरकार थी तब क्यों नहीं उसको सुधार दिया?
हमारी जब सरकार थी, हमने यहाँ 2017 में नगर पालिका का दर्जा दिलवाया खोड़ा नगर पालिका को, खोड़ा में थाना दिया गया, उसके बाद हज़ार करोड़ का बजट प्रस्तावित किया गया था, लेकिन उसके बाद भी कोई।
अच्छा, क्योंकि हम लोग खोड़ा में मौजूद हैं तो इस चीज़ पर भी बात होनी चाहिए, क्योंकि जनता की जो समस्या है, प्रमुख समस्या है, जब हम लोगों ने यहाँ पर बात की तो बता रहे हैं कि जल की बड़ी समस्या है। साफ पानी तो 30 साल 35 साल से लोग रह रहे हैं, उनको आज तक मिला ही नहीं। सरकारें ऐसे आई और ऐसे चली गई, बदलती रही, लेकिन पानी नहीं मिला। इस पर मैं आपसे एक कमेंट लेना चाहूंगा। साफ पानी की समस्या, सरकारें बदलती रही, ऐसा नहीं है कि सपा नहीं आई, कि बसपा नहीं आई, कि भाजपा नहीं आई। आपको जमीन पर, यहाँ खोड़ा की बात करूं तो साफ पानी तक नहीं मिला। सीवर की समस्या भी आज की जस की तस बनी हुई है।
इसमें ऐसा है कि सरकारें तो बहुतें आई और गई, सब कुछ ने सबने गोली मारा, लेकिन जो बीजेपी ने जो काम किया है आज पाँच साल के अंदर, उतना कोई सरकार नहीं किया है। जहाँ पर हम अब खड़े हैं, यहाँ पर घुटने भर पानी लगता था, नाली साफ नहीं रहती थी, कीचड़ दुनिया भर का होता था। आज तो हम सुरक्षित तो हैं, ज़मीन जहाँ पर खड़े हुआ साफ़ सुथरा तो है, पानी बाहर तो निकल जाती है, इसलिए हम भाजपा से खुश हैं।
ठीक है, आप अपनी अपनी पार्टी के अपने अपने रसगुल्ले बनाएंगे, लेकिन इसके साथ ही इस लोग जो यहाँ पर मौजूद हैं, कोई बोलना चाहे तो उनसे बात करूंगा। आप यहीं के रहने वाले, अपना नाम बताइएगा, करते क्या हैं, क्या करते हैं आप?
मेरा नाम शिवशंकर है, मैं बंदरा एंगल में रहता हूँ, जॉब करता हूँ, ठीक है।
शिवशंकर जी जॉब करते हैं आप। शिवशंकर जी देखिए, पार्टी के नेता हैं, वो तो अपनी ही बात रखेंगे, ठीक है। अगर किसी की एयरटेल की दुकान है तो वो यही कहेगा कि हाँ हमारे यहाँ की सिम बहुत बढ़िया है, कोई वोडाफोन का है तो कहेगा हमारे यहाँ की बहुत बढ़िया है। आप बताइए, यहाँ पर नागरिक के तौर पर होने पर कब से, कितने साल हो गए आपको यहाँ रहते हुए?
मेरे को रहते हुए यहाँ पे 2003 से रह रहा हूँ खोड़ा के अंदर।
2003 से रहा हूँ, खोड़ा में देख रहा हूँ, सरकारें बहुत आई बहुत गई, बहुत गई। भाजपा सरकार कहती थी कभी मेरे पास मेरे पास नेता विधायक नहीं है, कभी कभी सांसद है। पहले कांग्रेस सांसद हुआ करता, फिर भाजपा ने हमेशा वो सीट कब्जा कर ली। सांसद, पार्षद, विधायक और जितने भी नेता नगरी जो भी है वो भाजपा के पास ही खोड़ा में इस समय है। भाजपा की सारी नेता नगरी होने के बाद भी भाजपा ने, विधायक जी ने कहा था यहाँ पे दो हज़ार जब चुनाव सत्रह का हुआ था, कहा था मैं चार साल के अंदर पानी उपलब्ध करा दूंगा, खोड़ा में मीठा पानी उपलब्ध करा दूंगा। बी के सिंह जी हमारे सांसद महोदय, उन्होंने भी कहा था, ठीक है। अब ना विधायक जी आते हैं, कोई अगर कहते हैं यहाँ विधायक जी आते हैं कहीं घूमने कहते हैं, और ना सांसद जी आते हैं इस एरिया में देखने खोड़ा, जैसे खोड़ा ये भारत का हिस्सा नहीं है।
ठीक है, जनता के सवालों का जवाब दीजिए। चार साल हो गए, ना तो कोई आया है ना तो कोई झकने आता है। सत्ता की चाबियां तमाम जगहों पर आपके लोगों के पास है, यहाँ आता क्यों नहीं है कोई?
असल में क्या है कि इनके पास जो जो बात है, जो असलियत सच्चाई है, सच आपके सामने कितनी बेहतरीन रोड
सच तो मेरे सामने खड़ा है, एक नागरिक मेरे को बता रहा है।
सच बिल्कुल सामने है। नागरिक और भी तो हैं, नागरिक।
जी इधर आइए, इधर आइए, इधर आइए। क्या कह रहे हैं?
छः सौ फुट गहरी पानी हो रही है, बोरिंग वाला कहता है पानी पीने की मेरी गारंटी नहीं दे, निकलेगा नहीं निकलेगा पानी।
जवाब दीजिए।
सुनिए, अभी इनको टेक्निकल जानकारी नहीं है, मैं अब आपको इनको टेक्निकल
नहीं, टेक्निकल जानकारी के लिए क्या इसमें कौन सी टेक्निकलिटी इसमें आप इस्तेमाल करते हैं?
हाँ मैं टेक्निकलिटीज बताता हूँ, सुनिए।
हमारे यहाँ सारे पद बीजेपी के पास, सारे पद, केंद्र मुख्यमंत्री, राज्य मुख्यमंत्री, केंद्र प्रधानमंत्री, हमारे राष्ट्रपति भी इनके हैं, सारे पद होने के बाद भी हमें यहाँ कोई सुविधा नहीं पाई भाजपा के होते हुए भी।
खोड़ा बिल्कुल बिल्कुल हमारा है, बिल्कुल बिल्कुल सारी चीज़ें हमारे हैं। khora colony में जब खोड़ा नगर पालिका बनी, सबसे पहले मूलभूत समस्या khora colony की जल निकासी थी। उस समय जल की समस्या उतनी नहीं थी। सबसे पहले khora colony प्रथम आधार पर पहले जल की निकासी सुनिश्चित करी।
अरे रटी रटाई स्पीच मत दीजिए, ये बोल रहा हूँ, वो कह रहे हैं, वो कह रहे हैं चार साल में, चार साल में साफ जल की बात कही थी, साफ जल क्यों नहीं मिला?
मैं उनका सीधा जवाब दे रहा हूँ। साफ जल की बात आज देश के अंदर दो चीज़ हैं जो संविधान के अंदर होते हैं, या तो लोकसभा या विधानसभा। डेढ़ साल कोरोना काल में चला गया, डेढ़ साल के अंदर आपको पता लगा होगा कि आपको पता है पत्रकार हैं कि सब सांसदों की सांसद निधि और विधायक निधि बंद कर दी। उसके बाद भी माननीय विधायक जी ने साहिबाबाद विधानसभा के लोकप्रिय विधायक सुनील शर्मा जी ने संसद में अपनी विधानसभा में अपनी आवाज़ उठाई। और सुनिए, पूरा पूरा स्टेटमेंट सुनिए, पूरा स्टेटमेंट सुनिए पत्रकार महोदय, पूरा स्टेट आधा स्टेटमेंट मत सुनिए।
समझ गया, बहान, जी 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 जी।
सरकार ने हाई लेवल कमेटी इस पर गठित हो गई है और हाई लेवल कमेटी ने सरकार ने आश्वासन दिया आश्वासन समिति को, जिसकी पहली बैठक अभी पिछले महीने हुई और अगली बैठक दस तारीख को नोएडा चेयरमैन को बुला।
अब ये बताइए, आश्वासन का जनता क्या करे? कि तकिया बना ले या चादर बिछा के सो जाए, क्या करेगा? आश्वासन का क्या करे? कब तक हिलाएगी आश्वासन का ये जो आपका तंबूरा है इसको कब तक? ठीक है, एक साल आश्वासन, दो साल आश्वासन, कब तक ये आश्वासन हिलाती रहेगी?
मैं विनोद प्रजापति, स्वामी विवेकानंद सेवा समिति का महा महामंत्री। मान्यवर, आश्वासन तो बहुजन समाज पार्टी के विधायक श्रीमान अमरपाल शर्मा जी 300 करोड़ रुपए का बजट के नाम पे यहाँ गड्ढे खुदवा दिए, सड़कें तुड़वा दी और जो खंभे लगवाए थे उन खंभों पर आज भी तार नहीं है। अगर कोई हो ये ये खड़े।
अरे मान्यवर, आप अपनी सरकार में दिखा रहे हैं कि वो देखिए दुर्दशा, आप अपनी सरकार में दुर्दशा दिखा रहे हैं। ये देखिए अपनी सरकार में, अपनी सरकार में दुर्दशा दिखा रहे हैं, अपनी सरकार में कह रहे हैं वो देखिए अपनी सरकार में दुर्दशा।
दुर्दशा नहीं दिखा रहे।
जी
जी बताइए, आप बोलिए।
मैं कह रहा हूं, आप कुछ कहना चाह रहे थे।
जी कहना चाहते हैं, योगी सरकार ने पूरे खोड़ा में गड्ढे थे, आज से पहले पिछले सरकारों में लोग चल नहीं पाते थे, लाइटें नहीं आती थी, बहन बेटी सुरक्षित नहीं थे। आज लाइटें 24 घंटा आ रही है, बहन बेटी सुरक्षित है, सड़कें पर लोग चल रहे हैं, सारी आरसीसी रोड बन गई हैं, लाइटें स्ट्रीट लाइट लग गई है। हमें खाली एक पानी की दिक्कत है, वो भी जल्द से जल्द सरकार हमारी प्रयास करे, जल्द से जल्द पानी भी आएगा, जल्द से जल्द आएगा, लेकिन सारे काम हमारी
तीन महीने के अंदर हो जाएगी ये भी
ऐसी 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 भाषण में कौन सी घुट्टी पिलाकर पिलाई जाती है कि आपको लग रहा है कि हाँ भैया जल का भी जो समस्या है वो हल हो जाएगी?
सरकार ने किए।
कैसे?
इसका आप बता देना कोई भाषण हो तो।
नहीं, मैं बता रहा हूँ, हमारी सरकार उस पर प्रयास कर रही है, हमारे विधायक जी एवं सांसद जी और चेयरमैन।
आप पार्टी कार्यकर्ता हैं बीजेपी के?
नहीं, हम पार्टी कार्यकर्ता भी है सभी लोग, हम एक सामाजिक कार्यकर्ता हैं, हिंदूवादी संगठन से हैं, हम पार्टी कार्यकर्ता भी हैं, हिंदूवादी संगठन से कार्य करते हैं, हिंदू युवा वाहिनी से।
हम सामाजिक कार्यकर्ता हैं।
लेकिन हमारे चेयरमैन से लेके भारतीय जनता पार्टी, हमारे भाई हैं देवेंद्र गिरी जी, सभी लोग चेयरमैन से लेके सांसद से लेके विधायक सब प्रयास कर रहे हैं, खोड़ा में जल्द से जल्द पानी आ जाएगा। लेकिन इतना काम लोगों को नहीं दिखाई दे रहा क्या, जो पूरे खोड़ा में लाइट।
ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है ठीक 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 ठीक।
अगर अब अभी अगर आपका कोई बंदा भी बीमार पड़ जाए, बीमार पड़ जाए, दिल्ली मना कर दे, लाल बहादुर शास्त्री मना कर दे और नोएडा मना कर दे, यह बंदा मर जाएगा। यहाँ पे इलाज के लिए कोई एक डिस्पेंसरी नहीं है, आप बुखार की गोली मिल जाए।
भारतीय जनता पार्टी देश के अंदर इकलौती ऐसी पार्टी है, भारतीय जनता पार्टी इकलौती ऐसी पार्टी है, भारतीय जनता पार्टी देश के अंदर विकास लेने के विकास एक ही साल में, अगर चार साल में देश में विकास गया हो गया होता तो सत्तर सालों में सारे देश का विकास कांग्रेस ने कर दिया होता, लेकिन देश के अंदर स्टेप बाय स्टेप।
देखिए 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 देखिए, सबसे पहले तो एक बात, सबसे पहले सबसे पहले एक बात करूं, हम जब बात करेंगे, बहस करेंगे तो हम वर्तमान की बात करेंगे और भविष्य की बात करेंगे। हम भूतकाल में नहीं चले जाएंगे कि सत्तर काल में कांग्रेस ने क्या किया, उन्होंने जो किया किया।
का तर्क मत करिए, भूतकाल का तर्क वर्तमान में लेकर चलिए। कोरोना काल देखिए, स्थिति देखिए, और सारी चार ही साल में विकास देखेंगे। अरे रास्ता टूटेगा तब न बनेगा, रास्ता तोड़ा है तो खड़ंजा करेगा, रास्ता टूटा है तो आरसीसी करेगा, और जहाँ गड्ढा है वहाँ ईंट तक ले सपा बसपा नहीं गिरा है, वो कहाँ था? क्राइम एक्ट कहाँ था? इकोनॉमिक्स आज गिरा हुआ है पूरी भारत को, तो सब विश्व का गिरा हुआ है कोरोना काल से, पूरा विश्व था, सबसे बड़ा जनसंख्या पॉपुलरिटी है। और देश इटली में जाके देखिए, साला जनसंख्या रहते हुए भी मर रहा है, वहाँ क्यों व्यवस्था नहीं हो रहा है? सब चार ही साल में आप विकास देखेंगे इंडिया का।
इधर आइए, आगे आइए, आप आगे आइए, आगे आइए। चार साल में विकास देखेंगे तो आपको लगता है कि कितने सालों में विकास देखना चाहिए, कितने सालों में आकलन करना चाहिए?
फिर चार साल, पांच वर्ष, पांच वर्ष,
मैं कह रहा हूं उन सरकारों ने कुछ नहीं किया।
पांच वर्ष और मौका,
बीजेपी सरकार आप कह रहे हैं ठीक है अभी नहीं देखेंगे, और कितने वर्ष का मौका दें?
पांच वर्ष और मौका दीजिए, ना हो तो उसको छोड़िए, पांच साल उसको और मौका दीजिए व्यवस्था।
तो चुनाव ही नहीं कराते ना, तो सबसे बढ़िया हाल है कि चुनाव ही ना कराएं। पांच साल में अगर आपको पैमाने में नहीं रखना है तो चुनाव ही नहीं कराते हैं। जी
खरीदारी देखिए, राफेल का खरीदा तो क्या पाकिस्तान जो लड़ाई लग रहा है, जो काट के सपा कांग्रेस के सरकार में काट करके सारी झंडा फहराते लेके चले जाते थे आतंकवादी, केवल दुख प्रकट करते थे। आज हमारे देश में ऐसा है कि कोई छींक नहीं सकता है, उसको कोई नहीं करता।
अच्छा राष्ट्र, अच्छा ठीक है, क्या
कि यहाँ पानी कब आ जाएगा खोड़ा में, जब बता दे।
बिल्कुल सीधा स्पष्ट सवाल यह है कि यहाँ पानी कब आ जाएगा। एक आम जनता आपसे पूछ रही है पानी कब आ जाएगा। देखिए देखिए,
रुको रुको, सुनिए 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 रे सुनिए रे सुनिए सुनिए।
बिल्कुल क्या कह रहा हूं,
समस्या किसी को घर में पानी नहीं है, चल मैं दिखा देता हूँ घर में पानी नहीं है, मोल पानी लेकर देखते हैं। एक चीज बता रहा हूँ, हमारी नहीं है, पूरी खोड़ा की समस्या है। सभी भाइयों को अगर कोई बता दे किसके घर में पानी है, कितने घर में पानी आज चल रही है, मोटर सारे जाम खत्म हो गई।
सीधा सवाल बताइए, पानी नहीं है, पानी नहीं है, पानी नहीं है। चार साल में ये बात सुनाई नहीं दी, या फिर कोरोना का आना था वो आपका बहाना था, क्या है क्या?
देखिए, सड़क हमने दी, कानून व्यवस्था हमने दिया।
अरे भाई साहब एक मिनट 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 मैं आपसे मैं आपसे एक मिनट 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 मैं आपसे राम सीता की बात करता हूं, आप महाभारत में चले जाते हैं। मैं आपसे पानी की बात कर रहा हूं, आप सड़क बनाने लगते हैं, आप सड़क बनाने।
नहीं तो मैं पूरी बात करूं भाई, सड़कें किसने बनवाई? सड़कें किसने बनवाई?
ठीक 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 है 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 चाचा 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 ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है। मैं मैं एक बात बोल दूं, एक बात बोल दूं, एक बात बोल दूं, एक बात बोल दूं, एक अरे एक मिनट, एक बात बोल दूं, एक अरे एक मिनट, अरे ऐसे मत करिए, ऐसे मत करिए, ऐसे मत करिए, ऐसे मत करिए। पानी जो होता है, पानी के बारे में बता दूं, पानी H2O जो होता है, पानी पीने के काम आता है, पानी खाना बनाने के काम आता है, पानी तमाम चीज़ों के काम आता है। मैं जब इन साहब से पूछता हूं कि मैं जब इन साहब से पूछता हूं कि पानी पानी नहीं मिला यहाँ के लोगों को, तो साहब कहते हैं कि रोड बन गई, साहब कहते हैं कि तार लग गए, पानी पर नहीं आते। आप सिर्फ जल की बात कीजिए, पानी की समस्या कब हल होगी?
बहुत जल्द सुनिए, बहुत जल्द khora colony के लोगों को ये सौभाग्य पानी का प्राप्त होने वाला है और मैं आपको आश्वासन दे रहा हूं कि भारतीय जनता पार्टी जल्द से जल्द khora colony के लोगों को पानी पिलाने वाली है।
ठीक है, नहीं ठीक है, ताली वाली ठीक है। ये आप कहाँ से आ रहे हैं, क्या लेकर आ रही है?
मैं अभी आए थे रिपेयरिंग करने के लिए, पंखे आए थे। मैंने पार्टी नहीं, कोई पार्टी से नहीं जुटा हुआ मैं।
आप किसी पार्टी से जुड़े हुए नहीं हैं? ठीक है, तो ये जो कह रहे हैं कि खुलकर एकदम से ताली वाली भी बज रही है कि हाँ भाई पानी की समस्या बहुत जल्दी हल हो जाएंगी,
नहीं, मैं तो देखिए इनको कह रहे हैं, ये भी कह रहे हैं ठीक है भाई साहब, बाकी यहाँ के पब्लिक जनता से पूछ ले कि किनके घर में जाकर के पानी आज चल रही मिल रही है।
पानी की समस्या है। हाँ ठीक है, अब रुकिए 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 रुकिए, ठीक है, आपकी आपकी मैं आपकी मैं बात समझ गया, आपकी मैं बात समझ गया। हाँ, ये ये यहाँ की तस्वीरें हैं, ये यहाँ की तस्वीरें हैं, ये ये वही ये वही रोड है, ठीक है ठीक है, ये वही रोड है, ये वही रोड है। नहीं देखिए देखिए, आपको मैं, आप दोनों लोगों को मैं एक बात बताता हूँ, आप दोनों लोग जिसके भी साथ आए हैं, यहाँ पर एक बहस चल रही है, सुनिए बहस चल रही है, आप अगर पीछे से चिल्लाएंगे, बार बार चिल्लाएंगे तो बहस खराब होगी। आप मत चिल्लाइए, हम आपसे जरूर, आपके पास माइक आएगा, सुनिए ये माइक है, इसमें अगर आवाज जाएगी तो ये आपको सुनाई देगा। आप पीछे से बोलेंगे कुछ नहीं होगा, पीछे से बोलने से कुछ नहीं होगा। अब समाजवादी पार्टी पर आते हैं, रुकिए, आप समाजवादी पार्टी से आते हैं, आप आरोप लगाने में माहिर, आप बातें करने में माहिर, भाषणों में माहिर, Twitter पर माहिर, जनता पर जब तक आप अपनी छाप नहीं छोड़ेंगे, जनता को आप कैसे कॉन्फिडेंस में लेंगे कि हाँ भैया वो एक आम नागरिक खड़ा है, यहाँ रहता है, खोड़ा से हैं, ये हैं खोड़ा से, ये कह रहे हैं कि पानी आएगा, पानी आएगा, पानी आएगा, पानी में पानी नहीं आया। दरअसल सड़क की बात करें तो सड़क पर पानी आ गया। अब आप ये बताइएगा कि पानी आपकी सरकार, यहाँ की बात कर रहा हूँ मैं सिर्फ खोड़ा में लेकर, आपकी सरकार का क्या मॉडल है, क्या पानी की व्यवस्था कैसे कर सकेंगे, जल जो साफ जल यहाँ के लोगों को कैसे मिल सकेगा, उस पर बात करिए आप।
2022 में समाजवादी पार्टी सरकार बनने जा रही है और उसके बाद मैं बता रहा हूँ आपको, उसके बाद बता रहा हूँ, उसके बाद सरकार बनते ही छः महीने के अंदर अंदर खोड़ा को पानी समाजवादी पार्टी ला के देगी यहाँ पे।
अरे ये नहीं पूछ रहा हूँ,
इस बात की हम विश्वास दिलाते हैं, विश्वास इसलिए दिलाते हैं, प्रकट यहाँ से करेंगे, गंगा जल वाटर आएगा, प्रताप बिहार से आएगा, टंकी वहाँ पे है, यहाँ चार पांच टंकियाँ बनाई जाएंगी, जितना हो सके उतनी टंकियाँ बनाई जाएंगी।
कैसे देगी, कैसे देगी, कहां से प्रकट करेगी? अरे इन्हें व्हाट्सएप पे, इन्हें व्हाट्सएप पे मैसेज करके बता देते कि ये लाके दे देते यहाँ पर।
जमीन बहुत है यहाँ पे, जमीन यहाँ बहुत है। आप चलिए मैं दिखाता हूँ आपको, दिल्ली वाले रोड पे, दिल्ली वाले रोड पे आज भी कब्जा हो रहा है जमीन वहाँ
चलो ठीक है, आपके सामने खड़े होकर कह रहे हैं कि जमीन कहाँ है, जमीन बताइए, टंकी लगवा दें,
पे। की बहुत जमीन यहाँ पड़ी हुई है, जमीनें बहुत है यहाँ पे, निकाल।
कहां पर है ये पूछ रहे हैं,
मैं पूछना चाहता हूं, आप जमीन बताओ कहां पे है?
बताओ जमीन कहां पर
हम ये कह रहे हैं कि इन्होंने
फीता डलवाएंगे, ये किस जमीन की, गरीब की जमीन पर फीता डलवाकर और उसे कब्जा करेंगे, यही समाजवादी का शासन है।
आज भी कब्जा हो रहा है, ऐसा नहीं कब्जा नहीं हो रहा है।
कब्जा हो रहा है तो आप भी कब्जा करेंगे, कब्जा नॉर्मल, कब्जा बिल्कुल। देखिए ये देखिए हद है, कह रहे हैं, पहले देखिए, पहले एक मिनट एक मिनट, विडंबना देखिए, जब इनसे एक आम आदमी कह रहा है कि भैया कहाँ कब्जा करेंगे, तो कह रहे हैं भाई साहब कि कब्जा तो अभी भी हो रहा है, तब भी हो जाएगा कब्जा। कब्जा कैसे कर लेंगे आप?
मैंने ये नहीं बोला, मैंने बोला कब्जे आज भी ये लोग कर रहे हैं, बीजेपी सरकार में कब्जा हो रहा है यहाँ पे, मैंने हो रहा है, मैं आपको दिखा सकता हूँ, प्रूफ दिखा सकता हूँ इस चीज़ का।
हो रहा है,
आप दिल्ली रोड पे चलिए, दिल्ली गज्जी भाटी द्वार है, वहाँ से सारी दुकानें।
अच्छा ठीक है, ये लोग कब्जा कर रहे हैं, आप इनसे ज्यादा कब्जा करेंगे कि कम कब्जा करेंगे?
हम तो विकास करते हैं, विकास के काम पर ही वोट मांगेंगे, विकास के काम पर वोट मांगेंगे, विकास के अलावा किसी काम पर नहीं। अगर 2017 में नगर पालिका दिया है तो समाजवादी पार्टी ने सरकार ने दिया है, थाना दिया है समाजवादी पार्टी ने दिया है, पानी की टंकी दी है, लोकप्रिय बिहार में पानी की टंकी बनाई है।
ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है, यहाँ यहाँ जरा कैमरा करिएगा, एक बात पूछता हूँ, बीजेपी वाले कह रहे हैं सब हमने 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 दिया, सपा वाले कह रहे हैं भैया खाना भी हमने दिया, पीने को पानी भी हमने दिया, सब हमने दिया, क्या कह रहे हैं आप? नहीं नहीं, कैमरे से बिल्कुल हमेशा बोलिए, अपनी सरकार से जवाब तलब करिए, पूछ सीधे बोलिए, क्या मिला पानी, क्या नहीं मिला पानी?
पानी तो नहीं मिला सर।
नहीं मिला ना, ठीक है। आप बताइएगा, क्या यहाँ पर जो पानी की बात कह रहे हैं कि पानी मिला, सड़कें मिली, सब कुछ मिली, सपा वाले कह रहे हैं हम आते ही दे देंगे, क्या लगता है आपको?
नहीं देंगे कुछ भी।
कोई नहीं देगा।
यहाँ नाली भर जाता है, यहाँ पर बारिश होता है पूरा भर जाता पानी।
कुछ नहीं होता।
ठीक है, तो यहाँ पर पानी भर जाता है, बारिश होती है, थोड़ी सी बारिश में यहाँ पर पूरा स्विमिंग पूल बना देते हैं आप लोग, इतना पानी दे देते हैं, लेकिन जहाँ पर पानी चाहिए उस पानी की, दिल्ली की बात नहीं हो रही मेरे मित्र, ये दिल्ली है, ये दिल्ली है। देखो ऐसा है, देखो ऐसा है, ये ये जनाब जो है, हम एक बात बताते हैं, जब हम जब हम जब हम चुनावी जब हम चुनावी बातें कर रहे होते हैं तो जिस विधानसभा में खड़े हैं वहां की बात होती है। अब मैं यहाँ की बात करूंगा, सुनिए सुनिए, अब मैं यहाँ की बात करूंगा, आप कहेंगे पहाड़ों का हाल देखिए, तो उसका कोई तर्क नहीं है, ये कोई तर्क नहीं जाता। चलिए ठीक है, अब बसपा पर आते हैं।
ये ये रोड जो ना, ये रोड जो ये रोड जगह नगर पालिका वाला रोड है, ये रोड जरा से बारिश हो जाए आप, मैं गारंटी चैलेंज करता हूँ, इस पानी इतना पानी भरेगा रोड पूरे इस पर भरेगा और थापर गेट तक भरेगा। नगर पालिका
पत्रकार महोदय, मैं आपसे पूछना चाहता हूं कि 20 फुट के रोड पर, सुनो, 20 फुट के रोड पर 4 फुट के नाले हैं, आपके अनुसार क्या यहाँ 8-8 फुट के नाले बना दिए जाएं? आप बताइए ना।
मैं कह रहा हूँ आठ फुट के नहीं, थापर गेट में नाला इतना हो और जबकि
देखिए मैं आपको एक बात बताता हूँ, आप एक नेता हैं, आप एक नेता हैं, अगर जनता आपसे जनता आपसे सॉल्यूशन जनता आपसे अगर जनता आपसे अगर जनता आपसे अगर सॉल्यूशन की बात करती है तो आप उसको ऐसे नहीं कर सकते, दबा नहीं सकते उसको, आप ऑप्रेस नहीं कर सकते आप।
नहीं, ये, ये नेता है, ये भी नेता है पार्टी के, ये जनता नहीं है, नेता है। नहीं नहीं, वो नेता है, वो नेता है।
ठीक है,
उन्हें समझाया जाता है। ये हमारे कहने पब्लिक पब्लिक को क्या चीज़ की ज़रूरत है? पहला शिक्षा, पानी, स्वास्थ्य, ये तीन चीज़ की ज़रूरत है। और चौथा जो है विकास कार्य। चारों चीज़ में भारतीय जनता पार्टी के लोग हमें बता दें कि क्या किए हैं। जो कहते हैं बड़ी बड़ी फेंकते हैं, बड़ी बड़ी फेंकने से नहीं होता है। आप देखा ब्राह्मणों को लपेटने से क्या ब्राह्मणों के ऊपर अत्याचार किया जाता है?
ब्राह्मणों को लपेटने से होता है,
एक विकास दुबे था, उसके कितने परिवार,
विकास दुबे को मार दिया, क्या करें, परेशान हो जाएं? ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है, विकास दुबे का नहीं, विकास दुबे का जिक्र क्यों है? सुनिए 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 सुनिए, विकास दुबे को, विकास दुबे का अगर एनकाउंटर किया गया, आपके दिल में पीड़ा क्यों है?
तो हमें कोई दुख नहीं है, हमें नहीं दुख है, हमें हमें दुख नहीं है, लेकिन खुशी दुबे का क्या दिक्कत था उसमें?
दिल में पीड़ा क्यों है? विकास दुबे का नाम क्यों लिया आपने?
खुशी दुबे ने जो मेहंदी लगाई, मेहंदी भी नहीं छूटा था, उसको सलाखे के पीछे क्यों भेजा गया? ये हमें जवाब दीजिए। भारतीय जनता पार्टी के लोग ब्राह्मणों को मारने का कार्य हमेशा करते हैं, कैसी बात कर रहे हैं?
ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है। देखिए समस्या समस्या क्या है, समस्या क्या है, सिर्फ खुशी दुबे नहीं, ऐसी खुशी वाजपेयी, ऐसी खुशी गुप्ता, ऐसी खुशी ठाकुर, ऐसे तमाम लोग हैं जो किन्हीं कारणों से झूठे मुकदमों के चलते जेलों में बंद हैं, उसके लिए आवाज उठानी चाहिए। ये सिस्टम फेल्योर है, ये जस्टिस में फेल्योर है, लेकिन इसमें सरकार का, पार्टी का क्या रोल है, ये समझ में नहीं आता।
अब जो हमारे कहने का हिसाब है, हम खोड़ा में साहिबाबाद विधानसभा की बात करेंगे, आगे की हम बात नहीं कर रहे हैं। साहिबाबाद विधानसभा khora colony में क्या होना चाहिए? हमारे पास ना शिक्षा के माने में ले लो, कोई स्कूल बता दो भैया, आप स्कूल कहाँ बता रहे हो?
5 स्कूल हैं, आपने नहीं देखे तो मैं दिखाता हूँ, मैं दिखाता हूँ
मैं बता रहा हूँ, संगम पार्क के अंदर चले जाओ, इतना पानी भरा मिलेगा, वो सरकारी स्कूल है, गिर जाएंगे बच्चे, दब के मर जाएंगे। कौन जिम्मेदार होगा? भारतीय जनता पार्टी के लोग होंगे।
कितने दब गए।
कितने नहीं
कितने दब गए?
दब जाएंगे तब।
मानोगे आप, दब जाए तभी मानोगे आप।
नहीं, पांच साल बसपा की सरकार में कितने स्कूल बनवाए थे?
बसपा के सरकार में बहुत सारे आज आज आप एक क्या नहीं हुआ, सीवर आज खुदवा दिया जाए सरकार ना बनने के कारण, नहीं तो आज जो है पानी होता।
कितने स्कूल बनवाए? एक का नाम बताओ। पांचों के पांचों स्कूल भारतीय जनता पार्टी ने बनवाए। बसपा का पांच साल विधायक रहा, पांच साल सरकार, एक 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 रोड का नाम बताइए।
बसपा के सरकार में सीवर बिछा था, दस
ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है। आपने जो बात कही, आपने जो बात कही, चचा कहाँ कैमरे के आगे आके पूरा मौसम बिगाड़ रहे हैं। ठीक है, यहाँ आते हैं, समाजवादी पार्टी पर आते हैं। आप एक बात बताइए, ये सीधे सीधे आरोप लगा रहे हैं आप पर कि भैया कोरोना काल था, हम बाहर निकले, हमने राशन बांटा, हमने लोगों की मदद की, आप कहाँ सो रहे थे ये बताइएगा, आप निद्रा में कहाँ थे?
हमारी पार्टी के कार्यकर्ता, पदाधिकारी सभी लोग सड़कों पे थे। जहाँ भी समझ में आता था कि यहाँ दिक्कत है तो वहाँ हमारे पार्टी पदाधिकारी कार्यकर्ता वहाँ पहुँचते थे। राशन का वितरण, जिस चीज़ की जरूरत होती थी, दवाई से लेकर हर चीज़ के लिए, ऑक्सीजन तक हमारे लोगों ने यहाँ पे पहुँचाई है हॉस्पिटल।
अब बताइए उस दवाई का क्या करें, उस ऑक्सीजन का क्या करें, उस राशन का क्या करें, जब आपके पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष माननीय अखिलेश यादव जी, उनको मैं जी लगा के, माननीय लगा के सब चीज़ों से संबोधित कर रहा हूं, वो आके बैठ के कह दिए कि जो वैक्सीन है वो बीजेपी की है और आपकी पार्टी के लोगों ने ही वैक्सीन नहीं लगवाई, संभवतः आपने भी ना लगवाई हो। ठीक है, ये बताइए फिर ऑक्सीजन का क्या रोल रह गया, खाने पीने की जो राशन सामग्री थी उसका क्या रोल रह गया, जब आपकी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष आकर ऐसी भ्रामक जानकारी दे बैठे और उनकी वजह से कितने लोगों की जिंदगी का खिलवाड़ हुआ, उस पर क्या है?
मैं तो ये कहना चाहूँगा कि जो कोरोना काल में जो हुआ, पब्लिक जो भी मतलब जनता के साथ जो भी बुरा हुआ है, कोई हॉस्पिटल उन्होंने बनाया हो, ऑक्सीजन कहीं पे भी दिया हो, कहीं ऑक्सीजन तो दिया हो,
मैं उस पर नहीं जा रहा, पहले पहले जो सवाल है, पहले देखिए देखिए ऐसा मत करिए, जो सवाल है उसी के जवाब पर रहिए। आपकी पार्टी के जो राष्ट्रीय अध्यक्ष थे उन्होंने लोगों को भ्रमित करने का काम किया, उन्होंने कहा ये बीजेपी की वैक्सीन मत लगवाओ, लोगों ने वैक्सीन नहीं लगवाई। बताइए, उन्होंने कहा वैक्सीन लगाने से लोग मर रहे हैं, लोगों ने वैक्सीन नहीं लगवाई, कितना बड़ा घाटा हुआ।
उसके बारे में कुछ केसेस कुछ केसेस आए थे उससे, ऐसा नहीं है कोरोना से केसेस आए थे।
आपने लगवाई वैक्सीन?
नहीं, मैंने लगवाई है, फर्स्ट डोज लगवाई मैंने,
क्यों लगवाई फिर जब केसेस आए थे? दोनों लगवा ली, क्यों लगवा ली? खुद तो लगवा के बैठ गए आप, लेकिन लोगों से कह रहे हैं कि मत लगाओ, क्यों जनता को परेशान कर रहे हैं?
नहीं लगवाई, सब लोग सबने सब लगवा रहे हैं,
आप नेता हैं, आपने खुद तो टुचकवा ली जाके, लेकिन लोगों से कह रहे हैं कि नहीं, ये क्यों करा आपने?
ऐसा नहीं है सब लोग लगवा रहे हैं वैक्सीन, ऐसी कोई बात नहीं है।
अब क्यों लगवा रहे हैं? उस समय जब लगवानी थी तब आपके नेता ने आके कह दिया कि नहीं लगेगी, तब आपने नहीं लगवाई, लेकिन उन्होंने भी खुद लगवा ली, उनके माननीय पिताजी ने भी खुद लगवा ली, आपने भी लगवा ली। लेकिन जनता जो बेचारी घर में है, जो सुबह नौकरी पर जाती है, रात में आती है, पचास लोगों से मिलती है, लेबरी कर रही है, कोई काम कर रही है, कोई मेहनत कर रही है, मजदूरी कर रही है, उसको आपने बरगलाने का काम किया। जो आपकी पार्टी का झंडा लेकर घूमते हैं कार्यकर्ता, उनको बरगलाने का काम किया और उसकी वजह से वो लोग ना तो वैक्सीन लगवा पाए, बेचारे कितने लोग ऐसे तड़प तड़प कर मर गए दूसरी लहर में।
नहीं नहीं, ऐसा ऐसा नहीं, बरगलाने का काम
अगर पहली लहर के बाद ही जो वैक्सीन मिल रही थी, आपके पार्टी अध्यक्ष पार्टी अध्यक्ष ने ऐसी बात नहीं कही होती, वैक्सीन जनवरी से आ गई थी, उस पर नहीं जाएंगे हम लोग।
नहीं, नहीं वैक्सीन नहीं मिली है, वैक्सीन नहीं मिली है, वैक्सीन किसी को नहीं मिली है। नहीं नहीं नहीं
ठीक है, आपकी पार्टी अध्यक्ष ने जो चीज कही वो गलत थी, आप इस बात को मानते हैं या नहीं?
नहीं, ये व्यक्तिगत उनका वो है, मैं उस चीज़ कमेंट कमेंट नहीं कमेंट नहीं मैं कमेंट नहीं कर सकता।
व्यक्तिगत कैसे हो जाता है? जब एक एक मिनट एक मिनट एक मिनट, व्यक्तिगत नहीं हो सकता। जब एक नेता होता है, जो पूर्व मुख्यमंत्री होता है, एक पार्टी का राष्ट्रीय अध्यक्ष होता है, तो वो कभी भी व्यक्तिगत बयान नहीं देता है, वो पब्लिक प्रॉपर्टी हो चुका होता है। आप इस बात को समझिए, ठीक है, वो जनता के बीच का होता है। अगर वो कुछ भी कर देते हैं तो वो खबर होती है, समझे आप इस बात को?
बिल्कुल आपकी बात सही है,
तो अगर उन्होंने कहा कि वैक्सीन ये बीजेपी की वैक्सीन है, उन्होंने गलत कहा या नहीं?
नहीं इस चीज़ में कमेंट नहीं कर सकता बिल्कुल भी।
कोई कमेंट नहीं करेंगे।
अगर आप कमेंट नहीं करेंगे, अगर आप कमेंट नहीं करेंगे तो लोगों को कैसे पता लगेगा?
नहीं नहीं, इस चीज़ में कमेंट बिल्कुल नहीं कर सकता, जिस चीज़ में मैं नहीं बोल सकता उस पर कमेंट नहीं कर सकता।
जब मैंने पत्रकारिता की शुरुआत की थी तो कई लोगों ने कहा था कि जब नेता किसी चीज पर कमेंट करने से मना कर दे तो इसका मतलब यह है कि वो मान चुका है कि गलती उसकी है, ठान चुका है। चलिए आप पर आते हैं। आपकी जब जब आपको देखते हैं आजकल तो आपको देखते ही ब्राह्मण वोट ऐसा लगता है कि कहीं ऐसे ऐसे घूम रहा है और इसको जल्दी से हथिया लें।
2007 में आपने देखा भी होगा, माननीय बहन जी की सरकार बनी थी, ब्राह्मणों को जगाने का कार्य सतीश चंद्र मिश्रा जी जो हमारे राष्ट्रीय महासचिव जी हैं, वो हर जिले में जा रहे हैं, हर क्षेत्र में जा रहे हैं और जागरूक कर रहे हैं। और इस
आप हर जिले में जाइए, हर क्षेत्र में जाइए, कहीं जाइए, बीजेपी वाले कह रहे हैं कि कांग्रेस से जितिन प्रसाद हमने अपने पास रख लिए, लोग जो करना हो कर लो।
नहीं नहीं नहीं, कुछ नहीं, कहने दो, एक ब्राह्मण जाने का मतलब नहीं होता सब
ब्राह्मण जितिन प्रसाद आपके पास आ गए तो सारा वोट बैंक आ गया।
सबका साथ, सबका साथ और सबके विकास की बात भारतीय जनता पार्टी करती है।
ब्राह्मण को पसंद।
भारतीय जनता पार्टी ने एक भी जातीय सम्मेलन करा हो तो बताओ। जातीय सम्मेलन कमजोर लोग करते हैं, जाते लोग, जातीय लोग ना।
और ये प्रबुद्ध समाज का मीटिंग
भारतीय जनता पार्टी ने कोई भी जाति के नाम से मोर्चा बनाया
ये तो ये तो फुटकर हैं, ये तो जातीय करते हैं, आप तो धार्मिक कर देते हैं, आप पर आरोप है।
नहीं। काय का आरोप है? गुंडा सुनिए, जो गुंडा होगा वो इस उत्तर प्रदेश से या तो बाहर जाएगा या ऊपर जाएगा। हम किसी की छाती देखकर, जाति देखकर गोली नहीं मारेंगे। गुंडा होगा तो उसको गोली लगेगी और लगेगी और फिर लगेगी।
क्राइम रेट कहाँ जा रहा है? तूफान की तरह, रॉकेट की तरह आसमान में उड़ता चला जा रहा है।
कहाँ जा रहा है? khora colony में, इसी khora colony के अंदर, इसी khora colony की साहिबाबाद विधानसभा के अंदर चढ़ती हुई बहन, समाजवादी पार्टी की सरकार में चढ़ती हुई बहन बेटियों को छेड़ा जाता था। आज माई का लाल पैदा नहीं है कि किसी जाती हुई बहन बेटी को तागन से हाथ भी लगा दे।
और मुलायम सिंह कहते थे कि बच्चे ऐसे कर देते हैं, कोई बात नहीं।
हाथरस लड़की संग बलात्कार हो रहा है, महिलाओं का नामांकन होता है जब उनकी साड़ी खींची जा रही, किसी महिला नामांकन करने जा रही साड़ी उतार रहे हो और पुलिस सामने खड़ी है, एसपीडीएम सामने खड़ा है, तमाशा देख रहे हैं, नामांकन नहीं दे रहे करने दे रहे किसी को।
वहां पर किसकी सरकार है?
हाँ, भाजपा सरकार भैया, भाजपा सरकार, वही तो बात है।
वहां पर किसकी सरकार है? तो फिर इन्हें क्यों दिखाई देगा? काहे सवाल कर रहे हैं आप? काहे सवाल कर रहे हैं जब वहां भाजपा की सरकार है?
मैं सुन रहा था, कर अखिलेश नाम उसके वैक्सीन के लिए अखिलेश ने कहा था ये भाजपा अपना प्रचार कर रही है वैक्सीन, ये भाजपा का वैक्सीन इसलिए अपने प्रचार कर रही है, भाजपा सोच रही है मेरा वैक्सीन है, ये सरकार का पैसा था। और अखिलेश ने ये कभी नहीं कहा कि वैक्सीन नहीं लगवाना। अखिलेश ने कहा जब मेरी सरकार आएगी, जब मेरी सरकार आएगी तो मैं वैक्सीन खुद स्वयं लगवाऊंगा लोगों के।
ठीक है, अब आप फंस गए, अब आप फंस गए। आपने कहा कि जब अखिलेश यादव ने कहा था कि जब 2022 में मेरी सरकार आएगी फिर वैक्सीन लगवाना, तो 2022 तक, 2000 आपने कहा, आपने 2022 तक ना लगवाएं, 2022 तक ना लगवाएं, 2022 तक ना लगवाएं, निपट जाएं उनकी सरकार की, उनकी सरकार की याद में निपट जाएं।
नहीं नहीं नहीं, फिर ये नहीं बोला, ये नहीं बोला, ये नहीं बोला, फिर नहीं लगवाना, ये बोला मेरी सरकार आएगी तो मैं अपनी तरफ सबको लगवाऊंगा, उसके बाद मैं लगवाऊंगा। अखिलेश ने ये कहा, आप तो बता रहे हो, उन्होंने कहा मैं किसी पार्टी से नहीं हूँ, नहीं नहीं मैं किसी वोट नहीं, भाई वोट में अभी तक मैं नागरिक, हमारी इच्छा है कि बोलने का अधिकार नहीं, मेरा यहाँ रहने का अधिकार नहीं का क्या मतलब है?
आप कौन सी पार्टी से ताल्लुक रखते हैं? किसी को तो वोट देते होंगे, किसी को वोट ही नहीं देते आप, फिर काहे के नागरिक आप, फिर काहे वोट नहीं देते? वोट नहीं देंगे? वोट देना भी तो आपका अधिकार है, उसका क्यों नहीं, उसको क्यों नहीं हथियार है उसको?
जो अच्छा लगेगा उसको देंगे, जो दे, जो अच्छा लगे, देखो भाजपा को दिया पिछली बार, भाजपा को दिया, उससे पहले बसपा को दिया था,
अरे एक बात नहीं समझ आती, जिससे भी बात करो हर आदमी कहता है कि पिछली बार भाजपा को दिया, पिछली बार भाजपा को, सब भाजपा को देके बैठे।
तभी तो जीते प्रचंड बहुमत भैया, ये जीते कैसे अपने
तो किसी ने, मैंने आज तक कोई शख्स नहीं देखा जो बोलता हो कि मैंने सपा को दिया।
अब ये प्रचंड बहुमत हारेंगे, प्रचंड बहुमत से हारेंगे, सौ परसेंट हारेंगे भैया ये।
इनको कहां से सीटें मिल गई दस पंद्रह बीस?
सौ परसेंट हारेंगे। आप आप खोड़ा में चले जाइए गलियों में नब्बे परसेंट लोग इनके विरोध में, नब्बे परसेंट। आप खोड़ा में चले जाइए, मैं आपके दावा के साथ कहता हूँ भैया कोई ना जाए, आप अकेले जाइए।
किसके किसके समर्थन में, किसके समर्थन में, किसके समर्थन?
हाँ, वो पब्लिक इनके समर्थन नहीं होगी, कहीं किसी समर्थन हो, किसी के समर्थन हो, पर इनके समर्थन
आपको क्या लगता है? अच्छा चलिए चलिए चलिए, दिल्ली दिल्ली रूप से बताइए किसके समर्थन में हो सकता है?
मैं किसी समर्थन नहीं हूँ।
अरे आप नहीं है, जनता आपको क्या लगता है कि किसकी हवा बह रही है?
जनता जनता भ्रमित है, सबको देख चुकी है, अब वो देख रही है कुछ कुछ चेंजिंग करने के लिए। वो देख रही है कि नगर पालिका अखिलेश ने किया था यहाँ पर, अखिलेश की तरफ भी देख रही है वो।
आप ना, आपके साथ क्या है, आपका जो ये है ना शर्ट आपने पहनी है, पैंट आपने पहनी है, ये सब आपने पहनी है आम नागरिक की, और आपकी जेब के अंदर जो फोटो पड़ी है ना वो अखिलेश भैया की पड़ी है। आप ये समझिए, ये समझिए, आप ये समझिए।
अगर ना पड़ी हो, अगर ना पड़ी हो तो पत्रकार छोड़ दो, पत्रकारिता छोड़ दोगे?
हाँ,
अगर ना पड़ी हो तो पत्रकारिता छोड़ दोगे?
आपकी शर्ट कौन सी आम नागरिक लिखा हुआ है इसमें कहीं?
हाँ जी बिल्कुल।
ये घुमा फिरा के बातें होती है, आम आदमी को समझाने के लिए काफी है।
अगर आप छोड़ दो तो मैं भी
ठीक है, अब वो छोड़िए, अब मैं आता हूं वापस समाजवादी पार्टी पर। आप बड़ा शांति से खड़े हैं, लेकिन क्या है कि विपक्ष में आप बहुत मजबूत हैं, आप सीधी टक्कर दे रहे हैं। ऐसे में ये बताइए, कोई एक बेसिक मॉडल बताइए ना, सिर्फ आज कोई मुद्दा, कल कोई मुद्दा, परसों कोई मुद्दा, ऐसे नहीं हो पाएगा। एक तो ठोस मुद्दा होगा ना जिसके जरिए आप यहाँ पर लोगों को बुनाने की कोशिश करेंगे, वोट पाने की कोशिश करेंगे। यहाँ पर वो कौन सा मुद्दा है जो आपको लगता है कि मास्टर स्ट्रोक है, आखिरी में फेंकेंगे पत्ता और सत्ता हाथ में?
मास्टर स्ट्रोक ऐसा कोई भी नहीं है, हम विकास के काम पर ही वोट मांगेंगे, इसके अलावा कोई हमारे पास वो नहीं है। हम विकास किया है, विकास के ही नाम पे वोट मांगेंगे। काम बोलता है हमारा, दो हज़ार बारह में काम बोला था और दो हज़ार बारह से सत्रह तक काम बोला था।
अरे पता नहीं कहाँ काम बोलता रहा, कहाँ काम बोलता रह गया, काम बोलता ही चला गया, काम वो बोलता ही रह गया, काम बोलते,
अगर जो हॉस्पिटल नहीं बनाए होते यूपी सरकार में, भाजपा समाजवादी पार्टी सरकार में, तो आज जो कोरोना से जो बचे भी है ना, वो भी नहीं बचते भाजपा सरकार में।
काम ऐसे बोलता रहा, काम ऐसे बोलता रहा कि पहले तो बुआ बबुआ आए, फिर दो लड़के आए, नौजवान लड़के युवा जोश के साथ, लेकिन काम बोलता रह गया। चलिए आप नहीं,
आप मुझे बता दीजिए कौन सा काम बीजेपी ने किया है। आप मुझे गाजियाबाद में बता दीजिए, गाजियाबाद की बात कर रहा हूँ मैं। साहिवाल विधानसभा में कोई अगर काम किया हो, एक हॉस्पिटल, स्कूल, पानी की और बिजली के इतने इतने हाई रेट हो रखे हैं इस टाइम, बिजली के रेट भी कम नहीं किए गए हैं यहाँ पे।
घंटे आ रही है बताओ। मैं माननीय सुने, समाजवादी सुने, समाजवादी
एक मिनट एक मिनट, आपने शुरुआत कैसे की, बिजली कितने घंटे चाहिए? आगे
सुनो सुनो, नहीं नहीं मैंने आपने गलत सुना, मैं दोबारा कर रहा हूँ। मैं माननीय मित्र समाजवादी पार्टी का जो रिप्रेजेंटेटिव कर रहे हैं, इनसे पूछना चाहता हूँ कि जरा ये बताइए कि इनकी सरकार में कितने घंटे बिजली आ रही थी khora colony में, ये काम की बात करते हैं, और हमारी सरकार में कितने घंटे आ रही है, इनसे ही पूछ लीजिए एक बार।
दो हज़ार सोलह में इंदिरापुरम में बिजली घर बनाने का काम अखिलेश यादव जी ने, माननीय अखिलेश यादव जी ने किया था और, और उस टाइम पे दो हज़ार सोलह दो हज़ार सत्रह में बाईस घंटे बिजली खोड़ा में आ रही थी। आप पूछ सकते हैं किसी से भी।
कितने घंटे आ रही है? इसी आधार पर हम वोट मांगेंगे, इसी आधार पर हमने khora colony, सुनिए मैं करेक्ट कर दूं, अभी मेरे मित्र ने अभी मेरे मित्र ने पूछा कि आप किस आधार पर वोट मांगेंगे, कि उन्हें तो पता नहीं था, मैं बता रहा हूँ।
एक मिनट, ये आम आप आप बताएंगे, आप बताएंगे, आप पर जरूर आऊंगा। आप नेता हैं, आप क्या करते हैं, आपका नाम क्या है?
नहीं, मैं रविकिरण गोस्वामी और मैं ग्रेजुएट हूँ अभी रिसेंटली।
स्टूडेंट है आप बेसिकली, आप यहीं पर रहते हैं? आप क्या कह रहे थे?
हाँ, मैं खोड़ा में। हाँ, मैं ये कह रहा था, ये जैसे बोले कि 22 घंटे बिजली रहती थी, इनफैक्ट ये जो रोड बना है, जिस रोड पे आप अभी इंटरव्यू कंडक्ट कर रहे हो, ये रोड भी ज़्यादा नहीं है, मतलब एक साल रिसेंटली डेवलप्ड है। आप किसी और भी बुजुर्ग आदमी से पूछ सकते हैं। तो मुझे नहीं लगता ये अपने
ठीक है, बिजली की बात कही दोस्त, इन्होंने बिजली की बात कही, तो बिजली को लेकर आप क्या समझते हैं?
बिजली को लेके अभी भी मैं ऐसा समझता हूँ क्या कभी कभी खामियाँ होती है, इनफैक्ट रात में ज़्यादा।
नहीं, सपा के बाद बीजेपी में जो ट्रांजिशन हुआ पावर का, उसके बाद उसमें बेहतर था कि इसमें बेहतर है?
तो हाँ, आ, नहीं, बीजेपी में ऑफ कोर्स बेटर है।
बीजेपी में बेटर है।
हाँ, ऑफ।
चलिए ठीक है। लो आपके सामने ही एक युवा लड़का, एक ग्रेजुएट स्टूडेंट, वो आपके सामने ही आपकी बातों की ऐसी पोटली पर आके बैठा कि उसको धमक के बंद कर दिया।
ऐसा नहीं है, 2016 2017 में 22 घंटे बिजली यहाँ पे दी गई है, ऐसा नहीं है, झूठ बोलने से कोई फ़ायदा नहीं है। जुमलेबाजी हम नहीं करते हैं, हम काम पे वोट मांगेंगे और काम पे ही वोट मांगेंगे। आज भी हम भी कह रहे हैं काम पे वोट मांगेंगे, काम किया है काम पे वोट मांगेंगे।
कहाँ काम किया है? एक्सप्रेस वे।
एक्सप्रेस वे किया है, हॉस्पिटल बनाए हैं, स्टेडियम बनाए हैं, जो इन्होंने नाम चेंज किए गए हैं। इन्होंने क्या किया, नाम चेंज किया है, इसके अलावा और कोई काम नहीं किया। फीता काटा है, नाम चेंज किया गया। एलिवेटेड रोड जो है, एलिवेटेड रोड जो है समाजवादी पार्टी की देन है।
समाजवादी समाजवादियों के साथ, समाजवादी पार्टी वालों के साथ एक समस्या है, उनको उत्तर प्रदेश बोलो तो उनको एक्सप्रेस वे दिखाई देता है, उनको कुछ भी बोलो उनको जी
जाने में सैफई नजदीक है तो सैफई उत्सव होता है, वही विकास होता है। सैफई उत्सव जो होता है ना, समाजवादी का वही विकास होता है। चाचा भतीजा पिताजी सब बुआ वहीं मिलते हैं, सारे मन
सपा तो सपा तो वो तो सैफई महोत्सव तो एक एंटरटेनमेंट इंडस्ट्री है, आप कैसे संस्कृति और विकास को रोक रहे हैं वहां पर?
वो एंटरटेनमेंट इंडस्ट्री बनाया गया उत्सव के लिए, अपने विकास के लिए।
अरे वहां पर खूब बढ़िया होता है, आलिया जी आती हैं, प्रियंका चोपड़ा आती थी, रणवीर सिंह आते थे, रणबीर कपूर आते थे।
ट्रेडिंग का पूरा ट्रेडिंग का काम होता है वहाँ पे, पूरा ट्रेडिंग का काम होता है। जो भी टैक्स, जो जितना टैक्स लगता था वहाँ पे टैक्स।
आपने सुना नहीं, वो सैफई महोत्सव की बात कर रहे हैं।
सैफई महोत्सव की मैं भी बात कर रहा हूँ आपको, जो महोत्सव वहाँ होता था, ऐसा नहीं है कि वहाँ पे वहाँ पे जितने बिजनेसमैन हैं, चाहे बिस्कुट से लेकर सुई से लेकर हवाई जहाज तक के वहाँ पार्ट्स बिकते थे उस टाइम पे, और टैक्स फ्री रहते थे। जनता के लिए वहाँ पे सहूलियत रहती थी कि टैक्स फ्री किया जाता था।
पता नहीं, पता नहीं कौन सा सैफई महोत्सव ये देखते हैं, पता नहीं कौन सा सैफई महोत्सव हम देखते हैं। ये बता रहे हैं कि वहां पर बिजनेसमैन आते थे, पार्ट्स बिकते थे, पता नहीं क्या क्या। ये इन्होंने ट्रेड फेयर की बात कर दी दोस्त, वो ट्रेड फेयर अलग है, वो दिल्ली में होता है। सैफई महोत्सव में एक्ट्रेस आते थे, एक्टर्स आते थे जी।
आपको भी नहीं मालूम है,
मैं
अब आप ये बताइएगा, ये बताइएगा, अब आप पर आते हैं, आप ये बताइएगा कि इनकी और इनकी बात तो हो रही है, आपकी बात नहीं हो पा रही है। आपकी पार्टी में अंतरकलह बहुत ज्यादा है कि बहुत सारे लोग निकाले जा रहे हैं।
देखिए क्या है, मैं दबाव बना के
मेरी बात सुन लीजिए, मायावती जी ने इतने सारे लोग निकाल दिए पार्टी से कि मतलब जो विधायक, सिटिंग विधायक थे उनको भी निकाल दिया पार्टी से कि आप गलत काम कर रहे हैं, विधायक निकलते जा रहे हैं, निकलते जा रहे हैं। आपकी पार्टी बिल्कुल छोटी होती सिमटती हुई नजर आ रही है।
नहीं,
और ये वही बसपा है जो एक समय पर यहाँ पर सरकार में थी, सत्ता में थी। आज की डेट में आपकी पार्टी की बात तक नहीं हो रही है।
फिर
समस्या कहाँ रही है? एक तरफ चंद्रशेखर रावण जो है वो भी आपके वोट बैंक पर सीधा सीधा प्रहार कर रहे हैं और दूसरी तरफ आप ब्राह्मणों को साधने की कोशिश कर रहे हैं जिसका भी कोई हल निकलता नजर नहीं आ रहा है।
कुछ नहीं कर चंद्रशेखर
आप अपनी पार्टी को इस वक्त कहां पा रहे हैं?
हर जगह पा रहे हैं, कोई ऐसा जगह नहीं है कि जहां नहीं है। और भारतीय जनता पार्टी के लोग खाली कहने जुमलेबाजी करते हैं और बात करने से नहीं कुछ होता। ज़मीनी कार्यकरण पे आप अगर जो देखा जाए, डिस्पेंसरी हमारे खोड़ा में चार था, एक मातृका बिहार में था, साधना इनकलब उसमें था साधना में, और दूसरे सोम बाजार में था, और ये खोड़ा गांव के तरफ, ठीक है। आज जो है हमारे माननीय सांसद जी के प्रतिनिधि यूपी सिंह जो उनके दबाव में आके जो है मातृका बिहार में आएगा।
चलिए ठीक है, चलिए ठीक है, काम हो गया, चलिए ठीक है, काम हो गया, बेहतर काम हो गया। अब ये बताइए, अब ये बताइए, राष्ट्रवाद का मुद्दा यहाँ पर हावी है, राष्ट्रवाद का मुद्दा यहाँ पर चल रहा है, क्योंकि सर्जिकल स्ट्राइक भी हुई है, 370 भी हटी है और इस समय मंदिर का भी आ गया है, और ये तीनों जो मुद्दे हैं वो एजेंडे में शामिल थे बीजेपी के। तो यहाँ पर वो मुद्दे, आम लोगों से बात करूंगा, यहाँ पर उसका कुछ हल निकलने वाला, मिलने वाला उसका फायदा बीजेपी को?
नहीं जी, कुछ पता नहीं।
कोई फायदा नहीं मिलेगा बीजेपी को। जी आपकी सुन लेता हूँ।
महोदय एक बार सुन लीजिए, बहुजन समाज पार्टी एक राष्ट्रीय पार्टी है, काम पे ध्यान देती है, बाकी जुमलाबाजी करने में नहीं है, ठीक है।
चलिए
हाँ,
पार्क बनाना चाहती है, इस पार्क को तोड़कर उस पार्क को बनाती है, उस विद्यालय को।
वो भी घोड़ा गधा जंगली जानवर बनाना जानती है और कुछ नहीं जानती है।
ठीक है, नहीं अब मैं थोड़ा बड़े ब्रॉड एंगल पे जा रहा हूँ, अब मैं अब मैं थोड़ा ब्रॉड एंगल पे जा रहा हूँ। रुकिए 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 रुकिएगा रुकिएगा रुकिएगा, अब मैं थोड़ा सा रुकिए रुकिए, आप ही रुकिए, आप रुकिए रुकिए, मित्र आऊंगा आप पे। अब थोड़ा ब्रॉड एंगल पे जा रहे हैं। बीजेपी ने जो वादे किए थे, क्योंकि बीजेपी सत्ता में है यहाँ पर भी, प्रदेश में भी और देश में भी, तो आपसे आप नेतागण, नेतागण प्लीज, माननीय नेतागणों एक मिनट के लिए शांत हो जाइए। तो जो हमारी बीजेपी भारतीय जनता पार्टी की जो बात हो रही है वो प्रदेश में भी सत्ता में है और देश में भी सत्ता में है, तो ऐसे में इसलिए यहाँ पर यह बात भी होनी चाहिए कि बीजेपी ने 370 हटाने की बात कही, उन्होंने हटा दी। राम मंदिर की बात कही थी, राम मंदिर बनने जा रहा है। इसके बाद सर्जिकल स्ट्राइक भी हुई, एयर स्ट्राइक भी हुई, तमाम चीजें हुई हैं। तो ऐसे में क्या ये मुद्दे भी यहाँ की जनता को प्रभावित करते हैं? आपसे पूछना चाहूंगा।
देखो ये मुद्दे तो प्रभावित करते हैं, बट ये मुद, ये मुद्दे भी प्रभावित करते हैं, बट आपने देखा होगा ये मुद्दे पिछले चुनाव को 2019 को लेकर थे ये मुद्दे, ठीक है। अब किस विकास पे,
अच्छा, आप कह रहे हैं कि लोकसभा में ये मुद्दे प्रभावित करते हैं, विधानसभा में नहीं करेंगे।
हाँ जी हाँ जी बिल्कुल। अब किस उस पे, किस मॉडल पे जो वोट मांगना चाह रही है, अब किस मॉडल पे मांगेगी बीजेपी, मुझे बताइए। महंगाई के मुद्दे पे मांगेगी, किस मुद्दे पे मांगेगी? आज की डेट में नॉर्मल व्यक्ति जो है, पहले आपने भी देखा था पेट्रोल वगैरह हर चीज़ के रेट और भी चीज़ों के, आज सरसों का दाम किस रेट पे है, डबल हो चुका है। अस्सी रुपये किलो था, आज एक सौ साठ से दो सौ रुपये किलो है पेट्रोल। एक दिल्ली में जाते हैं सौ रुपये और यहाँ भी सौ रुपये, क्या अंतर आ रहा है? किस विकास पे आप वोट करेंगे मुझे?
ठीक है, चलिए, यहाँ की जनता जो है वो सीधे सीधे इस बात को, वो तो कह रहे हैं कि घर घर मिल रहा है आयुष्मान योजना, घर घर मिल रहा है सिलेंडर सौभाग्य योजना, ये कह रहे हैं, सामने खड़े हैं आपके माननीय।
सर गैस सिलेंडर महंगे हो रहे हैं। मैं कौन कह रहा है?
सिलेंडर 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 जो है, सिलेंडर का जो बढ़ोतरी है, सुनिए, आप सिलेंडर नहीं मिल रहा आपको?
सिलेंडर नहीं मिल रहा,
बीजेपी से पहले सत्रह सौ में मिलता था, अब नौ सौ में मिलता।
अरे अब तो मिल रहा है, तब तो ब्लैक से मिल रहा था। यही तो फर्क है भारतीय जनता पार्टी और सपा।
छियासी से हूँ मैं, सन छियासी से हूँ। यहाँ पे पैंसठ रुपए का सिलेंडर मिलता था जब हम आए थे यहाँ पे।
चौदह में बारह सौ रुपए का सिलेंडर था, दो हजार तेरह में बारह सौ रुपए का सिलेंडर था।
एक बात आइए, एक बात आइए, एक बात आइए, एक बात, एक मिनट, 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 चुप हो जाइए, एक मिनट चुप हो जाइए, एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट, एक, अरे एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट। आपसे आपसे कोई पूछ रहा है आपसे, अरे भाई साहब, अरे भाई साहब, अरे उत्तेजित नहीं होते, उत्तेजित नहीं होते, उत्तेजित नहीं होते। आपसे कोई पूछ रहा है कि सिलेंडर नहीं मिला, आप उसको उंगली दिखा के कह रहे हैं मिला तो था तुझे, मिला तो था तुझे, कि क्या है फिर मिला तो है तुझे। अरे क्यों भैया, इतना नहीं होते, इतना गंभीर नहीं होते।
अन्य सरकार में दो दिन लाइन लगाने के बाद सिलेंडर मिलता था।
अरे क्या हो गया, इधर आओ, इधर आओ, इधर आओ, इधर आओ, इधर आओ, गुस्सा नहीं होते पहली बात। अब बताओ क्या समस्या है?
देखिए, मेरी आज उम्र छत्तीस साल हो गई और तीस साल से ऊपर हमें इस khora colony में हो गया और नर्क से लेकर और विकास तक पे हम खोड़ा में आ गए आज। जब हम अपने घर से यहाँ से,
यही आपके सपनों का खोड़ा था, यही स्वर्णिम खोड़ा था आपके सपनों में, जो आपने तीस साल पहले, जो आपने तीस साल पहले सपना देखा था वो पूरा हो गया, होता जा रहा हो गया,
बिल्कुल बिल्कुल वो पूरा होता जा रहा है, वो होता जा रहा है जी। थोड़ी बहुत बक, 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 रह रही है, दस परसेंट रह रही है, वो आने वाले समय में पूरी हो जाएगी।
2022 तक पूरी हो जाएगी, उसके बाद ठीक है, उसके बाद फिर सरकार बदल देंगे।
नहीं, सरकार नहीं बदलेंगे हम, सरकार सरकार तो हम घर पे बैठाए रखेंगे।
अरे अभी तो आपने कहा बदल देंगे, आपने कहा कि जो बचा कुचा दस फीसद विकास है वो 2022 तक पूरा हो जाएगा, उसका सरकार बदल देंगे, मौका देते हैं।
बुआ बुआ और भतीजे घर पे बैठे हैं, हम उन्हें दोबारा वहीं बैठाए रखेंगे।
अरे आपके सपनों का खोड़ा बंद तो गया, आप क्या पार्टी बंदी में पड़े
अभी बन रहा है और बनेगा और बेटर बनेगा,
और बेटर। अरे सपनों का, अभी तो आपने बोला सपनों का खोड़ा हो गया,
बन रहा है पर दस परसेंट की कमी है।
पानी नहीं है इसमें, पानी नहीं,
वो बोल रहे हैं पानी नहीं है अभी आज तक,
पानी है नहीं, पानी नहीं,
देखिए, पहले पहले खोड़ा में बीज सपा।
पानी नहीं है पीने का कहीं।
पानी नहीं है पीने का, आप समझे इस बात को, पीने का पानी भैया उपलब्ध करा दीजिए।
2022 तक देखिए ये देश, ये अरे रुको यार, ये देश संविधान से चलता है और माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने संसद से एक घोषणा की है कि 2022 तक हर घर में हर घर में जल पहुंचाने का काम केंद्र और राज्य सरकार करेगी।
ठीक है, बिल्कुल। तो इन्होंने कह दिया है, बीजेपी के हमारे साथी हैं, बीजेपी नेता हैं, इन्होंने कहा है कि बहुत जल्दी यहाँ पर जो साफ पानी है पीने का वो लोगों को मिलने वाला है। सड़कों पर तो बहुत ज्यादा ही काम हुआ है। बीएसपी के जो हमारे नेता हैं, बीएसपी के जो हमारे नेता हैं, एक मिनट, एक मिनट भैया, एक मिनट, बीएसपी के जो हमारे नेता साहब हैं, उन्होंने कहा है कि अब बीजेपी का जितना जुमलेबाजी थी वो खत्म हो चुकी है, बहुजन समाज पार्टी जो है वो सत्ता में वापसी करने वाली है। इसके बाद समाजवादी पार्टी पर आते हैं। ये हमारे भाई साहब ने कहा है कि अब लोग जो है वो वापस विकास की ओर जाने वाले हैं, विकास की बयार जो बहने वाली है, यानी समाजवादी पार्टी और माननीय अखिलेश भैया वापस आने वाले हैं। लास्ट लास्ट रिएक्शन आप तीनों लोगों से लूंगा और ये जानना चाहूंगा कि सत्ता में आप आने के लिए कौन से मॉडल को अब आखिरी जो कुछ समय बचा है, जो छह माह बचे हैं, इसमें कौन सा वो इक्का है जो निकाल कर सामने रख देंगे और सत्ता पर काबिज होने के सपने जो है उनको देखना शुरू कर देंगे। लास्ट लास्ट रिएक्शन बीस बीस सेकंड का।
इस उत्तर प्रदेश में माननीय योगी नंबर वन मुख्यमंत्री कोरोना काल में घर घर तक पहुंचे और भ्रष्टाचार, गुंडा राज इनको मिटाने का काम किया, सांस्कृतिक राष्ट्रवाद को बढ़ाने का काम किया। उसके बाद हम जन जन तक पहुंचाने का काम करेंगे और हम विश्वास दिलाते हैं कि पिछली बार तो 325 सीटें मिली थी, इस बार 350 सीटें मिलेंगी।
ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया। आप बताइए।
मैं ये कहना चाहता हूँ कि जो माननीय योगी जी की बात किया जाता है, योगी जी ने क्या किया है? योगी जी ने यही किया है कि लोगों को भयभीत किया है। ये नहीं है कि पब्लिक को देखा जाए। आज कोरोना महामारी के लिए लेके जो गांव गए हैं वो रिटर्न नहीं आ पाए। खोड़ा में लगभग 30 से 40 परसेंट लोग नहीं गए हैं। इस महामारी में कितना सहयोग किए हैं वो पूरा दिखाई दे रहा पब्लिक को, और पब्लिक जवाब देगी। और मैं अपने काम पे और या हमारी पार्टी माननीय बहन जी ने अपने काम पे ध्यान दे के काम करती है और सरकार दो हज़ार बाईस में बनाने का कार्य करेंगे।
बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया। ठीक है, ठीक है चाचा, ठीक है, अब आप अपनी अपनी बात कह दीजिए।
भैया मैं संगम पार्क में रहता हूँ, खोड़ा में ही। वहाँ पे कोरोना काल में जो गरीब जनता थी उनको राशन नहीं दिया गया वहाँ पे, ठीक है। बहुत कंप्लेंटें वहाँ से आती है, लेकिन कंप्लेंट को सुनवाई कोई नहीं होती वहाँ पे। और आप इस बार जो रोज क्या नाम है, मुद्दा जो होगा, रोजगार, महंगाई, विकास, इन सब चीज़ों पे वोट करा जाएगा।
ठीक है, चलिए, यहाँ पर मायावती जी भी आने वाली हैं, अखिलेश भैया भी आने वाले हैं और योगी जी भी आने वाले हैं। ये तो वक्त ही बताएगा कि कौन आने वाला है और ये वक्त ही बताता रहेगा। आखिरी समय जाते जाते तीनों नेताओं के लिए एक बार जोरदार तालियां हो जाएं, सबके लिए तालियां हो जाएं जोरदार। इस कार्यक्रम के लिए बहुत बहुत शुक्रिया आप सभी का, तालियां बजाते रहिएगा। और इसके साथ ही मैं आपसे एक बात कहना चाहता हूं कि 2022 के जो विधानसभा चुनाव का जो शंखनाद बज चुका है, अब ऐसे में ये देखना दिलचस्प होगा कि अब सत्ता की जो चाबी है वो किस मॉडल के जरिए आगे बढ़ने का काम करेगी, क्योंकि आज हम साहिबाबाद विधानसभा में मौजूद हैं और यहाँ का khora colony गांव था, जहां पर हमने तमाम पार्टियों के नेताओं से बातचीत की, तमाम लोगों से बातचीत की, जनता से बातचीत की और नब्ज टटोलने की कोशिश की कि दरअसल यहाँ से क्या कुछ निकलने वाला है। क्योंकि जब यहाँ पर लोग बेहाली की बात कर रहे हैं, जब यहाँ पर कोरोना काल के दौरान लोगों ने उस दौर को देखा जिस दौर से आज भी लोग सिहर उठते हैं, लोगों ने उस तरीके की तकलीफें देखी, बेरोजगारी का आज भी यही हाल है, बेहाली भी इसी तरीके की है और तमाम जो परेशानियां उससे भी लोग आज भी जूझ रहे हैं। तो ऐसे में उत्तर प्रदेश का क्या कुछ हाल है और उत्तर प्रदेश किस ओर जा रहा है, क्या ये उत्तम प्रदेश बनने की ओर जा रहा है या फिर उत्तर प्रदेश की जो सत्ता है वो एक बार फिर रिपीट मोड पर आने वाली है। आप बने रहिएगा News World India के साथ। धन्यवाद।